इन्टेग्रल ओफ जीरो टू त्री बाइट यहां सब अपने को इसकी वैल्यू बताने ठीक है । यहां सब अगर अगर पन देखे तो एक्स के लिए जो इंटरबल्स गिवन है एक्स के लिए जो इंटरबल्स गिवन है अब अगर मैं pi of x की value वोलो तो pi of x की value क्या होगी यहाँ पर यहाँ जाएगा 3 pi by 2 और greater than 0 तो इसमें अपन ने क्या क्या pi x के लिए limit क्या आगया यहाँ पर 0 से 3 pi ठीक है तो अब अगर अगर अपन sin of pi x की value वोले तो वो negative भी होगा positive भी होगा यहाँ गया x के लिए limit क्या था 0 to 3 pi तो pi x के लिए limit क्या गई 0 to 3 pi by 2 अब अपन देखे तो जो given quantity है इसमें x तो always positive होगा बट sin जो है यहाँ से अगर अपन बोले तो pi x belongs to यहाँ से अपन क्या बोल सकते है pi x belongs to 0 to pi pi x belongs to 0 to pi ठीक है and union pi to 3 pi by 2 ठीक है 3 pi by 2 यह अपन इस interval में इसको break कर सकते है अब अगर अपन यहाँ से बोले तो sin of यहाँ से अपन बोले sin of pi x sin of pi x तो क्या होगा यहाँ पर positive sin of pi x तो इस interval में क्या होगा positive 0 to 1 इसकी value होगी 0 to 1 इसकी value होगी यह अपन यहाँ पर close कर दें यहाँ पर अपन इसके लिए close कर सकते है equality यहाँ पर डाल सकते है integration में यहाँ पर equality से फरक नहीं होता है equality बन डाल सकते है यह अपने पास value होगा यहां भे वे अपन एकुल्टी डाल सकते हैं, तो sine of π.x इस interval में 0,2 क्या होगा, 1 और इस interval में sine of π.x क्या होगा, 3.5.2-1 और π.y.p. क्या होती इसकी value 0, इस interval में इसकी value belongs to 0,2-1, इस interval में यह quantity क्या होगी, negative होगे, और इस interval में यह क्या होगी, positive होगी, तब मैं इस integration को दो break तो इसको लेट से मैं integration करता हूँ किस interval में 0 to 1 ठीक है और 1 से 3 by 2 ठीक है तो basically इसको अपन break करें किसमें 0 to 1 इसको मैं break करूँगा integral 0 to 1 ठीक है 0 to 0 to 1 ठीक है यहाज़गा 0 to 1 और यहाज़गा modulus of is x sin of pi x dx और more प्लस यहाज़गा integral 1 to क्या आज़गा यहाँ पर 3 by 2 1 to 3 by 2 और यहाज़गा modulus of x sin of pi x ठीक है sin of pi x modulus और यह क्या ज़गा dx अब अगर अपने इस interval में देखें ठीक है इस interval में यह overall quantity जो है यह क्या है positive ठीक है इस interval में अगर अगर आपन देखें तो मैं यहाँ पर क्या बोलूँगा x x sin of pi x तो इस interval में यह quantity क्या है positive मतलब greater than equals to 0 है और इस interval में इसकी value देखें तो x sin of pi x यह क्या है x sin of pi x के value इस case में क्या है negative है मतलब less than 0 अगर less than 0 है तो यह negative sign के साथ अपन होगा और यह प्लस sign के साथ पन होगा तो मैनस साथ अगरी ओपन होगा तो मैनस यह जगा integral 1 2 3 by 2 1 2 3 by 2 यह जगा x into sin of pi x इंटू में क्या जगा यहां पर dx तो अपन इसके लिए में integration solve करता हो यह क्या है आई अब इसको अपन कैसे solve करें लेट से इसमें अपन क्या करेंगे integration by parts यूज करेंगे इंटीगरेशन by parts के लिए formula अपन क्या यूज करते हैं आईलेट यूज करते हैं ठीक है तो algebraic function को अपन first बोले और trigonometry को अपन second function बोले ठीक है तो algebraic यहां पर क्या है x इसको मैं first बोलूँगा और यह क्या होगा second इसको वर्ष्ट बोलेंगे second function अब यहां पर क्या जै इसके लिए integration by parts यूज करें तो by parts का formula क्या होता है का first function as it is तो first function क्या यहां पर x तो x as it is और integration of second function integration of second function मतलब sin of pi x का integration integration of second function और यह क्या जाएगा sin of pi x ठीक है और इसमें limit 0 to 1 आये जाएगा और यह जाएगा और यह जाएगा इंटीगरीशन 0 टू फंक्सन तो एक्स का क्या यहां पर डिपरेंशन गांड रहा ऊंट्रेशन आप नोड मायनस यहां पर पाइपार्ट सप्लाई करें तो यहां पर बाइपार्ट करें तो यहां पर यहां पर यहां पर इसके लिए बाइपार्स के लिए फॉर्मला हो जाएगा अब मैं यहां पर इसकी वैल्यु बुट करता हूं ठीक है यहां पर इसकी क्या होता हूं सुप्राइब शिंटू यहां पर यहां पर यहां सेगा लुट जीटरोघव बड़न है इसमें लिमिट का पुट करेंगे अपन 021 ठीक है यह जागा minus ठीक है यह minus और यहां पर आजएगा integral 021 जीरो टुब 1 और यहां पर इसका integration क्या होगा integration हो जाएगा minus तो यहां पर plus आजएगा और यह और इसमें अपन लिमिट के अपूट करेंगे 1 2 3 by 2 और यहां से यह वैल्यू मैनस मैनस प्लस और एक और मैनस होगा यहां पर मैनस आ जाएगा इंटेग्राल 1 2 3 by 2 और यह वैल्यू आ जाएगा यहां पर इसकी वैल्यू होगी यहां से इसका इंटेग्राशन के साथ इसका इंटेग्राशन मैनस होगा यहां पर मैनस साथ प्लस हो गया यहां पर इसका इंटेग्राशन मैनस होगा पीछे मैनस साथ यह प्लस हो जाएगा और यहां पर इसका इंटेग्राशन मैनस मैनस प्ल पूट करते हैं जीरो जिए से मल्लीप्लाइता तो यह आजाएगा इसके लिए इसके लिए इसके लिए पूट करेंगे जीरो तो क्या जाएगा अपर ने में पूट कर यहाँ पे यहाँ पे 3 by 2 into cos of 3 pi by 2 divided by pi lower limit put करें lower limit करें तो यहां से एकस1 into cos of ठीक है यहां से एकस1 into cos of pi divided by pi ठीक है तो यह अपने इसमें upper limit और lower limit प्रूट कर दिया और इसकी value गर आपने दहा तो यह जेगा मैनस ठीक है यह वैल्यू आ जाएगा मैनस यह जाएगा साइन ओफ पाई एक साइन ओफ पाई एकस डिवाड़ेड़ वैपाइस को रिसमें लिमिट पूट करेंगे वन तू त्री वाई टू अब पन इसकी वैल्यू चेक करते हैं ठीक है कॉस्पाइक वैल्यू क्या होती है मै पाई प्लस यहां जो पन दीक होती यह इसके लिए statement क्या होगह यहां प्लस इसकी वैल्यू क्या होगी जी रो यह को स्थ्रेप anx or a जिर्य और प्लस उन अपों पाय अब अपन इसकी वेलु देखे तो यह मैनस और यहां पर अपर लिमेट पूट करेंगे इसके लिए अपर लिमेट पूट करें तो यह वेलु आ जाएगा x के value 3 pi by 2 ती आजाएगा sin of ये value आजाएगा x के जबाए 3 pi by 2 divided by pi square और यहाँ पर value आजाएगा minus sin of pi divided by pi square अब sin pi क्या होती है 0 अपनी यहाँ से इसको further simplify करें तो मैं यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आजाएगा 1 upon pi यहाँ प्लस यह value देखें तो sin pi के value 0 sin 0 का value 0 यह 0 था प्लस में क्या आजएगा 1 upon pi next नम क्या आगया 1 upon pi minus यहाँ ब्रैकेट मंगर अपन देखें तो sin of 3 pi by 2 क्या होती है sin of 3 pi by 2 क्या value होती है minus 1 upon यह value आजाएगा pi square minus 1 upon pi square sin pi क्या होती है 0 मैंनस 0 यहाँ से basically value देखें यह किसकी value के इकोल आके यहाँ गया 2 upon pi minus यहाँ पर आजाएगा 1 upon 1 upon pi square ठीक है यहाँ से अगर पन इसकी value देखें LCM देखें यह value आजाएगा 2 pi minus 1 2 pi minus 1 upon pi square ठीक है कर दो कर दो